हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग जिस स्टॉक का सिलेक्शन किए हैं वो है Mphasis Ltd और ये आईटी सेक्टर की कंपनी है। और अगर इसके मार्केट कैप को देखें तो ये पच्चीस हजार करोड़ के आसपास है, यानी कि ये लार्ज कैप ग्रुप में आती है। और अभी इसका वर्तमान भाव जो है तेरह सौ बावन रुपये चल रहा है, जबकि इसका 52 वीक हाई चौदह सौ बीस रुपये है और 52 वीक लो छः सौ बारह रुपये देखने को मिल रहा है, यानी कि ये स्टॉक अपने 52 वीक हाई के आसपास ट्रेड कर रही है। और अगर इसके रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो ये 26% देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। और रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो ये 21.4% देखने को मिल रहा है, जो कि और भी बेहतरीन है। और अगर इसके इंटरेस्ट कवरेज रेशियो को देखा जाए तो ये 20 टाइम्स देखने को मिल रहा है दोस्तों, यानी कि ये कंपनी अपने इंटरेस्ट बर्डन को चुका पाने में पूरी तरह से सक्षम है। और अगर इसके डेट इक्विटी रेशियो की बात करें तो ये 0.10 देखने को मिल रहा है, यानी कि ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। तो फिनेंशियल ओवरव्यू में ये कंपनी काफ़ी अच्छी लग रही है दोस्तों। तो दोस्तों, अभी हम लोगों ने देखा कि Mphasis Ltd के फाइनेंशियल ओवरव्यू काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों अब हम लोग ये जानेंगे कि एक इस कंपनी के एनुअल रिजल्ट एफ वाई ट्वेंटी के किस प्रकार के देखने को मिले हैं और इनके जो जून क्वार्टर के रिजल्ट थे वो कैसे आए थे उसको भी चेक करेंगे और हम लोग इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी चेक करेंगे। और इस वीडियो के अंत में हम लोग इसके टेक्निकल चार्ट को देख के ये समझने का कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में Mphasis Ltd के शेयर भाव में किस प्रकार का परिवर्तन हम लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इसे फटाफट सब्सक्राइब कर लें और आप लगातार मेरे वीडियो को वॉच करें। मैं आपके लिए लेमैन की भाषा में शेयर मार्केट की जानकारियां लेकर के आता हूं। मेरी कोशिश यही रहती है कि आप मेरी जानकारी आप तक, जो कुछ भी नहीं जानते हैं शेयर मार्केट में, उनको भी समझ में आ जाए कि शेयर मार्केट में होता क्या है, किस स्टॉक में क्या करना चाहिए, कौन सा स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है, कौन सा स्टॉक वीक है। ये मेरा उद्देश्य रहता है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और Mphasis के एनुअल रिजल्ट और क्वार्टरली रिजल्ट को चेक करते हैं कि इसके एनुअल रिजल्ट किस प्रकार के देखने को मिल रहे हैं।
स्क्रीन पर दोस्तों हम लोग Mphasis Ltd के एनुअल रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि एफ वाई नाइनटीन के रेस्पेक्ट में एफ वाई ट्वेंटी में Mphasis Ltd का जो नेट सेल्स है उसमें लगभग 14% का ग्रोथ देखने को मिला है। और अगर सेम पीरियड में दोस्तों कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट की बात करें तो एफ वाई नाइनटीन के रेस्पेक्ट में एफ वाई ट्वेंटी में इनका जो नेट प्रॉफिट में लगभग 10% का उछाल देखने को मिला है। तो एनुअल बेसिस पर ये कंपनी काफ़ी अच्छा रिजल्ट लेकर के आई है दोस्तों। अब इसके जून क्वार्टर के रिजल्ट को भी देख लेते हैं कि जून क्वार्टर में Mphasis Ltd किस प्रकार का रिजल्ट हम निवेशकों के सामने लेकर के आई थी। स्क्रीन पर हम लोग Mphasis के जून क्वार्टर के रिजल्ट को देख रहे हैं दोस्तों, और यहाँ पर हम लोग पा रहे हैं कि जून 2020 में इसने 2288 करोड़ का सेल्स रिपोर्ट किया था, जो कि लास्ट ईयर जून क्वार्टर में ये दो हज़ार तिरसठ करोड़ देखने को मिल रहा था। यानी कि इनके लास्ट ईयर जून क्वार्टर के रेस्पेक्ट में इस साल जून क्वार्टर में इनका पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रहा है सेल्स में। अगर सेम पीरियड में दोस्तों हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट ईयर जून क्वार्टर में ये दो सौ पैंसठ करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट की थी, जो कि 2020 जून क्वार्टर में ये बढ़ करके 275 करोड़ का हो गया। तो न केवल इसके रिवेन्यू में बल्कि नेट प्रॉफिट में भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनके क्वार्टरली, सेल्स और नेट प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों अभी तक हम लोगों ने इस वीडियो में पाया कि Mphasis के जो एनुअल रिजल्ट रहे थे एफ वाई ट्वेंटी के वो शानदार रहे थे और इनके ईयर ऑन ईयर बेसिस पर जून क्वार्टर के रिजल्ट काफ़ी तगड़े देखने को मिल रहे हैं। अब हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी इनके रिजल्ट को मिलान कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर मार्च क्वार्टर में ये कंपनी 2346 करोड़ का सेल्स रिपोर्ट की थी, जो कि जून क्वार्टर में घट करके 2288 करोड़ का हो गया। और सेम पीरियड में अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो मार्च क्वार्टर में तीन सौ तिरपन करोड़ का नेट प्रॉफिट की थी, जो कि जून क्वार्टर में घट करके 275 करोड़ का हो गया। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इनके रेवेन्यू में डिग्रोथ देखने को मिला है और नेट प्रॉफिट में भी डिग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो हम लोग दोस्तों एक कुल मिला के कह सकते हैं इनके एनुअल रिजल्ट अच्छे रहे हैं, इनके जून क्वार्टर के रिजल्ट हल्के से ख़राब देखने को मिल रहे हैं। हालांकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनके जून क्वार्टर के रिजल्ट शानदार रहे हैं। तो अभी तक दोस्तों हम लोगों ने पाया कि ये कंपनी फंडामेंटली रूप से ठीक लग रही है और इसके एनुअल रिजल्ट भी अच्छे आए हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर रिजल्ट इनके हल्के से ख़राब देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनके रिजल्ट बेहतरीन देखने को मिल रहे हैं। तो अब हम लोग दोस्तों इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक कर लेते हैं कि बड़े निवेशकों का इस शेयर में किस प्रकार का रुझान देखने को मिल रहा है। वहां से भी हम लोगों को कुछ इंडिकेशन मिल जाता है। इस कंपनी के फंडामेंटल्स अगर अच्छे होंगे तो बड़े निवेशक भी इसमें हेविली इन्वेस्टेड होंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं। अगर दोस्तों हम लोग इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो 56% शेयर प्रमोटर्स के पास है, तेईस दशमलव छः परसेंट शेयर एफ आईज के पास है, 6.9% शेयर डी आईज के पास है और 7.3% शेयर अदर इंस्टीट्यूशंस के पास है। यानी कि अगर हम लोग इन चारों को अगर मिला दें तो हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि चारों को मिलाने के बाद यानी बड़े निवेशकों का जो इसमें स्टैक है वो तकरीबन 94% देखने को मिल रहा है। तो ये काफ़ी बड़ा चंक है दोस्तों कि जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन हैं, फाइज हैं और डीआईज हैं, वो इसमें काफ़ी तगड़ी मात्रा में होल्डिंग किए हुए हैं। तो हम लोग ये उम्मीद कर सकते हैं कि इस स्टॉक में बड़े निवेशकों का जो बुलिशनेस है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो इसके फंडामेंटल्स कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छे होंगे, इस वजह से बड़े निवेशक इसमें बुलिश दिख रहे हैं। और हम लोगों ने अभी तक पाया है कि इसके फिनेंशियल ओवरव्यू ठीक थे और यहाँ पर पा रहे हैं कि बड़े निवेशक में का भी रुझान इस स्टॉक में अच्छा है। तो अब हम लोग दोस्तों चेक करेंगे कि इसके पास्ट के रिजल्ट कैसे देखने को मिले हैं और ये कंपनी पास्ट में अपने निवेशकों को किस प्रकार का रिटर्न दी है। दोस्तों स्क्रीन पर हम लोग Mphasis Ltd के लाइफ टाइम चार्ट को देख रहे हैं और जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों कि अप्रैल 2005 में Mphasis Ltd एक सौ सत्रह रुपये का शेयर हुआ करता था, जो आज की डेट में लगभग चौदह सौ रुपये का हो गया है। तो लंबे समय में इसने अपने निवेशकों का पैसा लगभग दस गुना कर दिया है। तो इतने अच्छे इनके जो रिटर्न रहे हैं उसको क्यों ऐसे रहे हैं रिटर्न, उसको जानने के लिए इसके पास्ट के रिजल्ट को हम लोगों को चेक करना पड़ेगा, तभी हम लोग जान पाएंगे कि इनका इतना प्राइस एप्रिसिएशन क्यों देखने को मिल रहा है। अगर इसके रिजल्ट बेहतरीन रहे होंगे साल दर साल, इस वजह से इनका रिटर्न भी बेहतरीन देखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों उसको हम लोग चेक करते हैं। दोस्तों स्क्रीन पर हम लोग mphasis Ltd के पिछले 12 साल का रिजल्ट देख रहे हैं, एनुअल रिजल्ट देख रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि एफ वाई नाइन में इनका चार हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ का सेल्स हुआ करता था, जो लगातार साल दर साल बढ़ता हुआ पाया गया है। और ये इनकी जो बढ़ोतरी है एफ वाई थर्टीन तक देखने को मिली है। और अगर हम लोग फिर एफ वाई फोर्टीन से बात करें दोस्तों, तो हम लोग देख रहे हैं कि एफ वाई फोर्टीन में इनका डिग्रोथ देखने को मिला है इनके सेल्स में। उसके बाद दोस्तों एफ वाई फिफ्टीन से इनका फिर से जो है सेल्स में ग्रोथ देखने को मिल रहा है और ये लगातार बढ़ता हुआ पाया गया है। और एफ वाई ट्वेंटी में आकर के ये आठ हज़ार आठ सौ चौवालीस करोड़ का हो गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि ये कंपनी मात्र एक साल मार्च 2014 में डिग्रोथ में आई थी, लेकिन उसके बाद इनका जो सेल्स में लगातार ग्रोथ देखने को मिला है। और एफ वाई नाइन के रेस्पेक्ट में एफ वाई ट्वेंटी में इनका जो सेल्स है वो टू टाइम्स हो गया है। तो इनके सेल्स में काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला। अब सेम पीरियड में दोस्तों हम लोग नेट प्रॉफिट को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि एफ वाई नाइन में ये नौ सौ नौ करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट की थी, जो कि लगातार बढ़ता हुआ दिख रहा है। और एफ वाई ट्वेंटी वन में इनका नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिली थी। उसके बाद ये लगातार, उसके बाद इनके नेट प्रॉफिट में लगातार जो है गिरावट देखने को मिल रही है। और इसमें हालांकि इस पीरियड में इनका सेल्स बढ़ा है, लेकिन इनके नेट प्रॉफिट गिरते हुए पाए गए हैं। उसके बाद फिर से दोस्तों ये कंपनी एफ वाई सेवनटीन से फिर से इनके नेट प्रॉफिट में जो है ग्रोथ देखने को मिल रहा है और एफ वाई ट्वेंटी में आकर के ये ग्यारह सौ पचासी करोड़ का नेट प्रॉफिट दर्ज कर पाई है। तो इस प्रकार से दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो इनके नेट प्रॉफिट में एफ वाई नाइन के रेस्पेक्ट में एफ वाई ट्वेंटी में ग्रोथ देखने को मिला। हालाँकि इनका जो नेट प्रॉफ सॉरी रेवेन्यू है दो गुना बढ़ता हुआ पाया गया था, लेकिन नेट प्रॉफिट में दो गुना का वृद्धि नहीं देखने को मिला है। तो इस फ्रंट पर इनके जो रिजल्ट हैं वो हल्के ख़राब दिख रहे हैं कि इनका रेवेन्यू दो गुना हुआ है लेकिन प्रॉफिट दो गुना नहीं हो पाया है। लेकिन फिर भी ये कंपनी लगातार प्रॉफिट करते हुए पाई जा रही है। तो यही वजह है दोस्तों कि ये शेयर जो है लंबे अवधि में अपने निवेशकों को ठीक ठाक रिटर्न दे पाने में सफल रही है और इसके फंडामेंटल्स ठीक ठाक लग रहे हैं, ख़राब देखने को नहीं मिल रहे हैं। बहुत अच्छे तो नहीं कह सकते हैं लेकिन ख़राब भी नहीं कह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब इसके technical chart को देखते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो कंपनी Mphasis Ltd के जो फंडामेंटल्स अच्छे देखने को मिल रहे हैं और ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी लेकर के आ रही है, तो आने वाले दिनों में जो इनके प्राइस पैटर्न किस प्रकार से चेंज हो सकते हैं। चूँकि ये कंपनी 22 अक्टूबर को अपना Q2 का रिजल्ट लेकर के आने वाली है, तो हम लोग ये उम्मीद कर सकते हैं कि इनके Q2 के रिजल्ट अच्छे देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब इसके चार्ट को एनालाइज करते हैं। स्क्रीन पर Mphasis Ltd के technical chart को देख रहे हैं, ये मंथली चार्ट है और मंथली चार्ट में ये स्टॉक काफ़ी बुलिश trend में देखने को मिल रहा है और ये अपने 50 एमा, 100 एमा और 200 एमा के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये स्टॉक मंथली चार्ट में काफ़ी बुलिश देखने को मिल रहा है। और अगर हम लोग डेली चार्ट में इसको देखना चाहें तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि इस चार्ट में भी ये अपने 50 एमा, 100 एमा, 200 एमा के ऊपर में ट्रेड कर रहा है और अभी ये लगातार जो है साइडवेज मूवमेंट दिखा रहा है। और जिस प्रकार से दोस्तों हम लोगों ने देखा कि इनके quarter on quarter year basis पर जून क्वार्टर के नतीजे अच्छे रहे थे और बाकी IT sector के भी स्टॉक के नतीजे अच्छे आ रहे हैं, तो हम लोग ये उम्मीद कर सकते हैं कि इनके क्वार्टर टू के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आ सकते हैं। और इसके technical chart भी यही सजेस्ट कर रहे हैं कि इनके चार्ट में कोई बियरनेस दिखाई नहीं पड़ रहा है। डेली चार्ट में इनका साइडवेज मूवमेंट है और मंथली चार्ट में ये काफ़ी बुलिश होता हुआ दिख रहा है। तो दोस्तों हम लोग ये उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में इस स्टॉक में जो है उछाल देखने को मिलेगा और अभी अभी के स्तरों से लगभग ये सौ रुपया के ऊपर के स्तरों पर जाता हुआ हम लोग इस स्टॉक को देख पाएँगे। तो दोस्तों अभी तक इस वीडियो में हम लोगों ने पाया कि Mphasis Ltd एक IT sector की एक अच्छी कंपनी है जो कि साल दर साल अच्छा प्रॉफिट लेकर के हम निवेशकों के सामने आई है और अपने निवेशकों को अच्छा रिटर्न दी है। इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट अच्छे थे, एफ वाई ट्वेंटी के रिजल्ट भी अच्छे थे, तो इनके क्वार्टर टू के रिजल्ट भी अच्छे हो सकते हैं और इसकी वजह से इसमें तेज वृद्धि देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसे फटाफट सब्सक्राइब कर लें और उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है तो आप इसे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उम्मीद है कि आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को मैं नमस्कार।